हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का @study Nonstop चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग General Science के 25 क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। सभी क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि सारे क्वेश्चंस मैंने रेलवे के प्रीवियस ईयर एग्जाम से सिलेक्ट किए हैं, तो सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलेगा। और अगर आप इस सीरीज़ के पिछले वीडियोस देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पिछले सभी वीडियोस देख सकते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, दो अस्थियां एक दूसरे से किसी अन्य संयोजी ऊतक द्वारा जुड़ी हो सकती हैं, जिनको क्या कहा जाता है? तो जो अस्थियां होती हैं यानी कि बोन्स, तो अस्थियां एक दूसरे से किस ऊतक द्वारा जुड़ी होती हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्नायु। स्नायु या इसको कहते हैं लिगामेंट। तो हड्डी जो है, हड्डी से कैसे जुड़ी होती है? तो लिगामेंट के द्वारा जुड़ी होती है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्या है, ये लिगामेंट है जो कि दो अस्थियों को जोड़ता है। ठीक है, तो लिगामेंट हो जाएगा। और क्वेश्चन आता है कि अस्थियां मांसपेशियों से कैसे जुड़ी होती हैं, यानी कि बोन्स जो है मसल से कैसे जुड़ी होती हैं। तो ये जो है मसल है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हड्डी है, तो ये किसके द्वारा जुड़ी होती है? तो ये होती है कंडरा। ठीक है, इसको क्या कहते हैं? कंडरा, कंडरा या इसको इंग्लिश में कहते हैं टेंडन। तो अस्थियां जो है मांसपेशियों से किसके द्वारा जुड़ी होती हैं? तो टेंडन या कंडरा के द्वारा जुड़ी होती हैं। ठीक है, और ये क्वेश्चन आता है कि ये किससे बनी होती हैं? जो लिगामेंट होते हैं यानी कि स्नायु और कंडरा, ये दोनों किससे बने होते हैं? तो ये दोनों ही बने होते हैं कोलोजन फाइबर से बने होते हैं। किससे बने होते हैं? कोलोजन फाइबर से बने होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एथेनॉल को एथीन में परिवर्तित करने के लिए डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो एथेनॉल, एथेनॉल क्या होता है? तो एथेनॉल जो है अल्कोहल होता है, और जो शराब होती है वो क्या होती है? वो एथेनॉल ही होती है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है? तो इसका फॉर्मूला होता है C two H five O H, ये इसका फॉर्मूला होता है। ये क्या है? ये एथेनॉल है। तो इससे अगर हमें एथीन बनाना है तो क्या करना होता है? इसको गर्म किया जाता है। इसको गर्म करते हैं लगभग 170 डिग्री सेल्सियस पर, और किसकी उपस्थिति में? तो सल्फ्यूरिक एसिड की उपस्थिति में, यानी कि एच टू एस ओ फोर, जो कि कैसा होना चाहिए? सांद्र होना चाहिए, यानी कंसंट्रेट होना चाहिए। सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड की उपस्थिति में जब इसको गर्म किया जाता है तो ये बनता है सी टू एच फोर साथ में एच टू ओ। ठीक है, ये क्या है? तो ये है एथीन, और ये क्या है? तो ये है जल। तो एच टू एस ओ फोर किसके लिए मदद करता है? तो यहाँ पे ये इसके निर्जलीकरण यानी डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में कार्य करता है। यहाँ पे ये इसको जल से, यहाँ से जल जो है एच टू ओ यहाँ से निकाल देता है। ठीक है, तो डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो एच टू एस ओ फोर यानी कि सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। तो सी ऑप्शन इसका एकदम राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आयरन थर्ड ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो जो आयरन के ऑक्साइड होते हैं ये तीन तरह के होते हैं। एक होता है आयरन सेकेंड ऑक्साइड जो कि होता है एफ ई ओ। ये क्या है? ये आयरन सेकेंड ऑक्साइड है जिसको कहते हैं फेरस ऑक्साइड। ठीक है, ये क्या है? फेरस ऑक्साइड है। और दूसरा होता है आयरन थर्ड ऑक्साइड जिसका फॉर्मूला होता है F E two O three. ठीक है, ये क्या है? ये आयरन थर्ड ऑक्साइड है और इसको क्या कहते हैं? फेरिक ऑक्साइड कहते हैं, फेरिक ऑक्साइड कहते हैं। और इसके अलावा एक ऑक्साइड होता है जिसको आयरन सेकेंड थर्ड ऑक्साइड कहते हैं और इसका फॉर्मूला होता है F E three O four. ठीक है, ये क्या है? इसको कहते हैं आयरन सेकेंड थर्ड ऑक्साइड। ठीक है, और इसको ऐसे बोलते हैं, रासायनिक नाम क्या है इसका? तो इसका रासायनिक नाम है फेरस, फेरस फेरिक ऑक्साइड। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा option B F E two O three. ये क्या है? आयरन थर्ड ऑक्साइड है। अगला क्वेश्चन है, पैंतीस, तिरपन और पिचासी की परमाणु संख्या के तत्व हैं। तो अगर किसी तत्व का परमाणु क्रमांक पैंतीस है या तिरपन है या पिचासी है तो वो क्या होगा? किसमें आएगा? हैलोजन में आएगा या एल्काइन में या निष्क्रिय गैसों में या हैलाइड्स में? तो इसका राइट आंसर पता करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे। किसी का भी करेंगे क्योंकि तीनों जो है एक ही होंगे। तो पैंतीस वाले का कर रहे हैं हम, तो यहाँ पे जो है दो पहली कक्षा में, दूसरी कक्षा में आठ, तीसरी कक्षा में अट्ठारह, दो आठ दस अट्ठारह अट्ठाईस और सात पैंतीस। तो आखिरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? तो सात इलेक्ट्रॉन हैं। ठीक है, सात इलेक्ट्रॉन किसमें होते हैं आखिरी कक्षा में? तो हैलोजन्स में होते हैं, हैलोजन्स में होते हैं सात इलेक्ट्रॉन आखिरी कक्षा में। और ये कौन सा ग्रुप होता है? तो ये सत्रहवां ग्रुप होता है। आवर्त सारणी का सत्रहवां ग्रुप जो है, इसमें जो तत्व होते हैं उनको क्या कहते हैं? हैलोजन्स कहते हैं। और इसमें कौन कौन से तत्व होते हैं? तो इसमें होता है फ्लोरीन और क्लोरीन और ब्रोमीन और आयोडीन और एस्टेटाइन, जिसकी सॉल्टिक भी होती है। फिर कल बाहर आई आंटी, तो इस सॉल्टिक से आप इनको सभी तत्वों को याद रख सकते हैं। यहाँ पे क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? तो सत्रह होता है, फ्लोरीन का होता है नौ, ब्रोमीन का होता है पैंतीस और आयोडीन का होता है तिरपन और एस्टेटाइन का होता है पिचासी। ठीक है, तो यहाँ पे पैंतीस, तिरपन, पचासी ये किस ग्रुप के हो गए? सभी जो है हैलोजन्स ग्रुप के हो गए। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A halogens. अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को मुख्य फोकस पर रखने पर अपसारी दर्पण में प्रतिबिंब का आकार कैसा होता है?
तो अपसारी दर्पण यानी कि अवतल दर्पण या कॉनकेव मिरर, ठीक है, ये है कॉनकेव मिरर, ठीक है। तो यहाँ पे ये फोकस बिंदु है इसका और ये है सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो अगर हम किसी वस्तु को फोकस बिंदु पर ही रख देंगे तो इसका जो प्रतिबिंब बनेगा वो कहाँ बनेगा? तो एक किरण ऐसे जा रही है, ठीक है, और रिफ्लेक्ट होकर के ये फोकस बिंदु से होते हुए निकल जाएगी, और दूसरी किरण ऐसे गई और ये ऐसे रिफ्लेक्ट होकर के वापस चली गई। तो दोनों किरणें जो है पैरेलल ऐसे चली जाती हैं, ये कहीं पर मिलती नहीं है। तो यानी कि प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? तो प्रतिबिंब बनेगा अनंत पर, ठीक है। प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? प्रतिबिंब बनेगा अनंत पर। और कैसा होगा? तो ये बहुत बड़ा होगा, ठीक है। प्रतिबिंब कैसा होगा? तो बहुत बड़े बड़ा होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? अत्यधिक आवर्धित, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, अत्यधिक आवर्धित होगा। और बनेगा कहाँ पे? तो अनंत में बनेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गर्भाशय में भ्रूण को पोषण प्रदान करने वाला ऊतक है। तो गर्भाशय में भ्रूण को पोषण कौन प्रदान करता है? तो गर्भाशय में भ्रूण को पोषण मिलता है गर्भनाल के द्वारा, ठीक है। जो भी पोषक पदार्थ होते हैं वो गर्भनाल के द्वारा भ्रूण के शरीर में जाते हैं। और इसके अलावा गर्भनाल किसमें मदद करता है? तो ये मदद करता है उत्सर्जन में, ठीक है। गर्भनाल जो है पोषण और उत्सर्जन दोनों में मदद करता है, ठीक है। और गर्भनाल को इंग्लिश में कहते हैं प्लेसेंटा। क्या कहते हैं? प्लेसेंटा कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, प्लेसेंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो अभिक्रिया जिसमें टेन परसेंट एन से बिजली पास की जाती है वो क्या कहलाती है? तो NaCl यानी कि सोडियम क्लोराइड। तो सोडियम क्लोराइड हमें लेना है, सोडियम क्लोराइड यानी कि साधारण नमक, ये हमें टेन परसेंट लेना है और इसमें हम पानी मिलाते हैं H two O. H two O कितना? नाइन्टी परसेंट, ठीक है। तो नमक और पानी का घोल तैयार करते हैं टेन परसेंट और नाइन्टी परसेंट के रेशियो में। तो इसको क्या कहते हैं? पानी और नमक का जो घोल होता है, ये भी क्वेश्चन आता है कि इसको क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं ब्राइन, ठीक है। ये क्या है? ब्राइन। और इसमें से बिजली पास करानी है, तो इलेक्ट्रिसिटी जब हम पास कराएंगे तो क्या होगा? क्लोरीन बनेगी, साथ में हाइड्रोजन गैस बनेगा और इसके अलावा NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। बैलेंस करने के लिए यहाँ पे टू लगाना पड़ेगा, यहाँ पे टू और यहाँ पर भी टू लगाना पड़ेगा। तो इस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे NaOH क्या है? ये क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड, जो कि एक क्षार होता है, ठीक है। और ये क्या है? क्लोरीन है। तो क्लोरीन और क्षार बनता है, तो इसको कहते हैं क्लोर क्षार अभिक्रिया, ठीक है। क्लोर क्षार अपक्रिया कहते हैं। तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्लोर क्षार अपक्रिया या क्लोर बेस रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है, विटकर के वर्गीकरण के अनुसार किस समूह में शामिल जीवों में पूर्णतः विकसित नाभिक नहीं पाया जाता? तो नाभिक की बजाय केंद्रक कहेंगे, ज़्यादा सही होगा। तो विटकर के वर्गीकरण के अनुसार किस समूह के जीवों में पूर्णतः विकसित केंद्रक नहीं पाया जाता?
तो विटकर, जिनका पूरा नाम क्या था? आर एच विटकर। इन्होंने जो है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था, जिसमें पाँच किंगडम होते थे। तो पाँच किंगडम कौन कौन से थे? तो पहला किंगडम था मोनेरा। मोनेरा, दूसरा किंगडम था प्रोटिस्टा, तीसरा किंगडम होता है फंगी, चौथा प्लांटी और पांचवा एनिमिलिया। ठीक है तो जो मोनेरा होते हैं, ये जो है एक कोशिकीय जीव होते हैं और इनकी जो कोशिका होती है वो प्रोकैरियोटिक होती है और बाकी सबकी यूकैरियोटिक कोशिका होती है। अब प्रोकैरियोटिक कोशिका क्या होती है? तो प्रोकैरियोटिक कोशिका जो होती है उसका केंद्रक जो है विकसित नहीं होता है। ठीक है, इमेच्योर जो है उसका केंद्रक होता है, उसको कहते हैं प्रोकैरियोटिक कोशिका। यानी कि इसका जो केंद्रक होता है इसमें केंद्रक झिल्ली यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है। ठीक है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा कि मोनेरा जो किंगडम था इसके जो जीव थे इसकी कोशिका में जो है केंद्रक कैसा होता था, अविकसित होता था, उसमें केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती थी। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें जो है कौन कौन से जीव आते हैं मोनेरा में? तो मोनेरा में जो है बैक्टीरिया आते हैं, नील हरित शैवाल आते हैं। ठीक है, बैक्टीरिया और नील हरित शैवाल यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी आते हैं। प्रोटिस्टा में कौन आते हैं? तो प्रोटिस्टा में जो है प्रोटोजोआ आते हैं और शैवाल आते हैं। ठीक है, एल्गी और प्रोटोजोआ आते हैं। फंगी में जो है मशरूम हो गया, ईस्ट हो गया, ठीक है, तो फंगस वगैरह आते हैं इसमें। और प्लांटी में जो है पौधे आते हैं, बाकी इसके अलावा सभी। और एनिमिलिया में जो है बाकी इसके अलावा कीड़े हो गए और जंतु हो गए, ठीक है, ये सब आते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया? Option D Monera. Next question है, उन तत्वों को नामित करें जिनके सबसे बाहरी सेल में केवल एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो सबसे बाहरी सेल में केवल एक इलेक्ट्रॉन किस ग्रुप के तत्वों में होता है? तो पहले ग्रुप के तत्वों में, फर्स्ट ग्रुप की बात करते हैं तो फर्स्ट ग्रुप के जितने भी तत्व हैं उनके बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? एक इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसमें कौन कौन से तत्व होते हैं? तो इसकी शॉर्टिक होती है फर्स्ट ग्रुप की, हलीना की रब से फरियाद, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium और सीजियम और फ्रांसियम। ठीक है, ये सात तत्व होते हैं हलीना की रब से फरियाद। इस शॉर्टिक से इन सभी तत्वों को आप याद रख सकते हैं। तो इसके किसी भी तत्व का अगर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो आखिरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तो एक इलेक्ट्रॉन होगा। जैसे कि हाइड्रोजन का जो है परमाणु क्रमांक क्या होता है? एक होता है तो एक ही इलेक्ट्रॉन होगा आखिरी कक्षा में। लिथियम का तीन होता है तो पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन और दूसरी में एक। सोडियम का ग्यारह होता है तो दो आठ एक, दो आठ दस एक ग्यारह। तो आखिरी कक्षा में सभी में जो है एक इलेक्ट्रॉन होंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा लिथियम, सोडियम और पोटेशियम। ठीक है, क्योंकि ये सभी क्या है, पहले ग्रुप के तत्व हैं। अगला क्वेश्चन है, जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल किस एंजाइम की क्रिया को आसान करता है? तो जठर ग्रंथियां ये पाई जाती हैं कहाँ पे? हमारे आमाशय में। आमाशय यानी कि स्टमक में पाई जाती हैं। ये है हमारा स्टमक, इसमें होती हैं जठर ग्रंथियाँ। और ये किसका स्रावण करती हैं? तो ये कई तरह के एंजाइम्स का स्रावण करती हैं, जिनको कहते हैं जठर रस या गैस्ट्रिक जूसेस कहते हैं। कौन कौन से एंजाइम का स्रावण करती हैं? तो तीन एंजाइम होते हैं। एक होता है पेप्सिन, एक होता है पेप्सिन, दूसरा होता है रेनिन और तीसरा होता है लाइपेज। ये तीन एंजाइम होते हैं और इसके अलावा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्रावण करती हैं। ठीक है, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का स्रावण करती हैं। तो इसमें इनका कार्य क्या होता है? तो पेप्सिन जो है ये पाचन करता है प्रोटीन का। प्रोटीन को किसमें तोड़ता है? तो ये प्रोटीन को पेप्टाइड्स में तोड़ता है। ठीक है, लेकिन पेप्सिन को एक्टिवेट करने के लिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड इसकी मदद करता है। पेप्सिन पहले एक्टिवेट नहीं होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड इसको एक्टिवेट करने का कार्य करता है। ठीक है, तब जो है ये प्रोटीन का पाचन शुरू करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर यही हो जाएगा, option A pepsin. Hydrochloric acid जो है किस एंजाइम की मदद करता है? तो पेप्सिन का कार्य आसान करता है। तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया पेप्सिन। और इसके अलावा रेनिन दिया गया, तो रेनिन एंजाइम जो है किसका पाचन करता है? तो ये दुग्ध प्रोटीन का पाचन करता है। दुग्ध प्रोटीन का पाचन करता है रेनिन। लाइपेज किसका पाचन करता है? तो लाइपेज जो है वसा का यानी कि फैट का पाचन करता है। ठीक है, वसा का पाचन करता है, फैट को फैटी एसिड्स में तोड़ता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कार्बन द्वारा मजबूत बंध के गठन का कारण इसका आकार है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि कार्बन बहुत ही मजबूत बंधन बनाता है, तो इसके किस तरह के आकार के कारण ऐसा संभव होता है? तो कार्बन जो है ये इलेक्ट्रॉन शेयर करके बहुत सारे यौगिक बनाता है। सबसे ज़्यादा यौगिक जो है कार्बन के ही होते हैं। और ये कैसा बंधन बनाता है? तो सहसंयोजी बंधन बनाता है। और इसका जो बंधन होता है बहुत मजबूत होता है। और इसका एक कारण होता है इसका छोटा आकार। छोटा आकार होने के कारण बंधन कैसे मजबूत होता है? तो ये है कार्बन। इसका परमाणु क्रमांक क्या होता है? छः होता है। ठीक है, तो ये हो गया इसका नाभिक। पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तो दो इलेक्ट्रॉन होंगे। और दूसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तो चार इलेक्ट्रॉन होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है और नाभिक है, इनके बीच में जो दूरी है वो कम है। ठीक है, क्योंकि इसका जो है आकार छोटा है, दो ही कक्षाएं हैं इसकी, तो इसका आकार क्या है? छोटा है। तो छोटा आकार होने के कारण जो इलेक्ट्रॉन्स हैं और जो नाभिक है इनके बीच में दूरी बहुत कम होती है। और इसके कारण क्या होता है कि नाभिक और इलेक्ट्रॉन्स के बीच में अट्रैक्शन फोर्स बहुत ज़्यादा होता है। तो यही जो है कारण होता है कार्बन के द्वारा जो यौगिक बनते हैं उनके बीच में जो बंधन होता है वो बहुत मजबूत होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? कार्बन का छोटा आकार जो है मजबूत बंधन बनाने में मदद करता है। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वस्तु को उत्तल दर्पण के सामने अनंत और ध्रुव के बीच स्थित एक बिंदु पर रखा जाता है तो निर्मित होने वाली छवि कैसी होगी? तो उत्तल दर्पण यानी कि कॉन्वेक्स मिरर, ये है क्या? कॉन्वेक्स मिरर। तो इसके सामने जो है जब भी कोई ऑब्जेक्ट रखते हैं, कहीं भी ऑब्जेक्ट रखेंगे इसके सामने, ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा गया, किसी भी बिंदु पर ऑब्जेक्ट रखा जाएगा तो इसका जो प्रतिबिंब बनेगा कैसा बनेगा? हमेशा छोटा बनेगा। हमेशा कैसा होगा? छोटा प्रतिबिंब होगा और सीधा प्रतिबिंब होगा और आभासी प्रतिबिंब होगा। सीधा प्रतिबिंब हमेशा आभासी होता है, उल्टा प्रतिबिंब जो होता है वो हमेशा वास्तविक होता है। तो उत्तल दर्पण के केस में हमेशा आभासी प्रतिबिंब होता है, सीधा प्रतिबिंब होता है और हमेशा छोटा प्रतिबिंब होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आभासी और छोटा, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और जो अवतल दर्पण होता है उसमें प्रतिबिंब सीधा भी बनता है। एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें सीधा प्रतिबिंब होता है जब हम फोकस बिंदु और पोल के बीच में ऑब्जेक्ट को रखते हैं। ठीक है, तब जो है प्रतिबिंब इसका दर्पण के पीछे सीधा बनता है और बाकी इसके अलावा कहीं भी रखते हैं तो प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनता है और वास्तविक होता है। उल्टा होगा तो वास्तविक ही होगा और वस्तु से बड़ा भी हो सकता है, बराबर भी हो सकता है और छोटा भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि हम कहाँ पे रख रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया? सी ऑप्शन इसका हो गया, आभासी और छोटा बनता है उत्तल दर्पण में। अगला क्वेश्चन है, किसके अनुसार तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मेंडलीफ। मेंडलीफ इन्होंने परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में तत्वों को अरेंज किया था। ठीक है, तो यहाँ पे मेंडलीफ इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो क्योंकि जो है परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में अरेंज किया था तो इसीलिए जो है तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। अगर यहीं पे पूछा जाता किसके अनुसार तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं, तब इसका आंसर क्या होता? तो इसका आंसर होता हेनरी मोजले। ठीक है, क्योंकि हेनरी मोजले जिन्होंने आधुनिक आवर्त सारणी बनाई है तो इसमें तत्वों को परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम में अरेंज किया गया है। ठीक है, और मेंडलीफ ने जो आवर्त सारणी बनाई थी इसमें कितने ग्रुप थे? तो इसमें जो है आठ ग्रुप थे। ठीक है, आठ ग्रुप थे और छः पीरियड थे। और इनको आवर्त सारणी का जनक माना जाता है क्योंकि इन्होंने पहली बार आवर्त सारणी बनाई थी। इसके पहले डोबर्नियर ने तत्वों का वर्गीकरण किया था और न्यूलैंड ने भी तत्वों का वर्गीकरण किया था, लेकिन इन्होंने आवर्त सारणी नहीं बनाई थी क्योंकि इनका जो वर्गीकरण था उसमें ग्रुप और पीरियड नहीं होते थे। ठीक है, तो यहाँ पे आठ ग्रुप और छः पीरियड थे मेंडलीफ की आवर्त सारणी में। और कितने तत्व थे इनकी आवर्त सारणी में? तो उस समय तक जो है तिरसठ तत्वों की खोज हुई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से ऊतक का अंतरकोशिकीय क्षेत्र बड़ा होता है? तो अंतरकोशिकीय क्षेत्र यानी कि इंट्रासेलुलर स्पेस, ये किसको कहते हैं? तो जो ऊतक होते हैं ये कई कोशिकाओं से मिलकर के बने होते हैं, कई एक ही तरह की कोशिकाएं मिलकर के क्या बनाती हैं? तो ऊतक या टिश्यू बनाती हैं।
और इनके बीच में जो स्पेस होता है, ये स्पेस है बीच में, ये स्पेस है, तो जो बीच में स्पेस होता है, जो जगह होती है, उसको क्या कहते हैं, अंतरकोशिकीय स्थान कहते हैं या इंट्रासेलुलर स्पेस कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बता रहे हैं कि कौन से ऊतक में अंतरकोशिकीय स्थान सबसे बड़ा होता है। तो यहाँ पे पैरेन्काइमा टिश्यू है, पैरेन्काइमा ऊतक, कोलन काइमा और स्क्लेरेन्काइमा। तो इनमें सबसे ज़्यादा स्पेस होता है पैरेन्काइमा को ऊतक में। ठीक है, पैरेन्काइमा ऊतक में जो है सबसे ज़्यादा स्पेस होता है, यहाँ आप देख सकते हैं। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, पैरेन्काइमा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में प्रजनन कैसे होता है? तो अमीबा, अमीबा एक कोशिकीय जो है जीव होता है और ये क्या होता है, ये प्रोटोजोआ होता है। ठीक है, प्रोटोजोआ होता है और इसमें प्रजनन होता है द्विखंडन विधि द्वारा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, द्विखंडन विधि या इसको बाइनरी फिजन कहते हैं। इसमें क्या होता है, तो ये अमीबा है, ये इसका न्यूक्लियस है। ठीक है, यहाँ पे ये न्यूक्लियस जो है दो भागों में बढ़ गया। फिर जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं दो भागों में न्यूक्लियस बंटने के बाद अमीबा भी जो है दो पार्ट में बढ़ जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे दो पार्ट में बढ़ गया, तो इसको क्या कहते हैं, इसको बाइनरी फिजन कहते हैं या द्विविखंडन कहते हैं। तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, द्विविखंडन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रासायनिक समीकरण संतुलित है? तो संतुलित रासायनिक समीकरण किसको कहते हैं? तो जो द्रव्यमान संरक्षण के नियम का पालन करता है उसी रिएक्शन को क्या कहते हैं, बैलेंस रिएक्शन या संतुलित समीकरण कहते हैं। तो इसमें यही देखना होता है कि दोनों साइड जो है एटम्स बराबर हैं या नहीं। तो यहाँ पे हाइड्रोजन का इधर जो है दो एटम है और यहाँ भी दो एटम है, ठीक है। ऑक्सीजन का यहाँ पे दो एटम है, इधर एक ही है, तो यानी कि ये संतुलित नहीं है। इसमें देखेंगे बी में तो यहाँ पे सोडियम है एक एटम, यहाँ पे भी एक, और यहाँ पे हाइड्रोजन का दो एटम है, यहाँ पे कितना है, एक दो यहाँ पे है और एक यहाँ पे, तो यहाँ पे तीन हो गए, तो ये भी संतुलित नहीं है। यहाँ पे मैग्नीशियम का एक एटम, ऑक्सीजन का एक एटम, और यहाँ भी मैग्नीशियम और ऑक्सीजन के एक एक एटम है, तो यानी कि ये जो है संतुलित है और डी ऑप्शन भी संतुलित नहीं है। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। तो ये आसान सा होता है, आप चेक कर सकते हैं आराम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक 800 किलोग्राम द्रव्यमान की कार का वेग 5 मीटर पर सेकंड से 10 मीटर पर सेकंड तक बढ़ाने के लिए कार्य कितना करना होगा? तो कार्य जो है यहाँ पे किसके बराबर होगा? तो ये जो है गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होगा, और गतिज ऊर्जा में परिवर्तन निकालने का फॉर्मूला होता है half into M into V square minus U square. ठीक है, तो हाफ इंटू एम कितना दिया गया द्रव्यमान, तो 800 किलोग्राम दिया गया है, और वी यानी कि अंतिम वेग, तो अंतिम वेग कितना है 10 मीटर पर सेकंड, तो 10 का स्क्वायर हो जाएगा, 10 का स्क्वायर यानी कि 100 हो जाएगा, माइनस यू, तो यू जो है प्रारंभिक वेग जो कि 5 मीटर पर सेकंड दिया गया है, तो 5 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा। ठीक है, तो यानी कि हम इसको लिखेंगे वन अपॉइंट टू आठ सौ गुणे पचहत्तर, दो से ये जाएगा चार सौ बार, ठीक है, पचहत्तर का चार सौ में मल्टीप्लाई होगा तो पचहत्तर चौके तीन सौ और दो जीरो, तो तीस हज़ार ये क्या आ जाएगा, जूल में आएगा। लेकिन आंसर जो है किलो जूल में है, तो ये एक हज़ार से हम डिवाइड कर देंगे जो, तो ये हो जाएगा तीस किलो जूल। ठीक है, तीस किलो जूल हो जाएगा। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया, तीस किलो जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस के पिघलने के दौरान इसका तापमान क्या होता है, बढ़ता है या घटता है, या ठोस की प्रकृति के अनुसार बढ़ या घट दोनों सकता है या चेंज नहीं होता। तो ठोस जब पिघलता है तो इसका जो तापमान होता है वो परिवर्तित नहीं होता है पिघलने के दौरान। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो पिघलने में जो अतिरिक्त ऊष्मा लगती है वो गुप्त ऊष्मा के रूप में छिपी रहती है, लेटेंट हीट के रूप में छिपी रहती है। आपने पढ़ा होगा जब अवस्था में परिवर्तन होता है किसी पदार्थ की, तो उसमें जो है अवस्था में परिवर्तन होते समय जो अतिरिक्त ऊष्मा लगती है वो गुप्त ऊष्मा के रूप में छिपी रहती है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, परिवर्तित नहीं होता है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकांश सरीसृपों में एक होता है। तो सरीसृप यानी कि रेप्टाइल्स, यानी कि जो रेंगने वाले जीव होते हैं सरीसृप, तो इनका हृदय कैसा है होता है ये बताना है कि दो कक्षीय होता है या तीन या चार। तो जितने भी मत्स्य होते हैं, मत्स्य यानी कि फिशेस, तो मत्स्य में जो है इनका हृदय कैसा होता है, दो कक्षीय होता है। ठीक है, दो कक्षीय हृदय होता है। और जितने भी सरीसृप होते हैं यानी रेप्टाइल्स, तो सरीसृप जितने भी होते हैं इनका जो हृदय होता है तीन कक्षीय होता है, केवल एक सरीसृप को छोड़ करके। वो कौन है? तो मगरमच्छ। मगरमच्छ जो है अपवाद है। मगरमच्छ का जो हृदय होता है वो कैसा होता है, चार कक्षीय होता है। तो मगरमच्छ जो है एक्सेप्शन में आ जाएगा। और फिर जो है उभयचर, उभयचर यानी कि जो ज़मीन और पानी दोनों में रह सकते हैं, तो उभयचर जो होते हैं इनका हृदय कैसा होता है, तो इनका हृदय होता है तीन कक्षीय। और इसके अलावा जितने भी स्तनपायी हैं, स्तनपायी यानी मैमल्स, और जितने भी पक्षी यानी कि बर्ड्स होते हैं, इनका हृदय कैसा होता है, इनका हृदय चार कक्षीय होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे किसका पूछा गया, सरीसृप, तो इनका जो है तीन कक्षीय होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीन कक्षीय हृदय होता है। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्तिगत तंत्रिका कोशिका कितनी तक लंबी हो सकती है? तो तंत्रिका कोशिका जिसको नर्व सेल कहते हैं, हमारे शरीर में सूचनाओं का आदान प्रदान इन्हीं के द्वारा होता है। ठीक है, जैसे हम मान लीजिए कोई गर्म चीज़ टच कर लेते हैं, तो गर्म चीज़ टच करते ही पहले तो हमें गर्मी का एहसास होता है, गर्म लगता है वो, ठीक है, तो वो जो एहसास होता है हमारे मस्तिष्क तक वो सूचना कौन पहुंचाता है, तो तंत्रिका कोशिकाएं पहुंचाती हैं। और फिर जो है हम तुरंत हाथ हटा लेते हैं, तो मस्तिष्क जो है हमारे हाथ को आदेश देता है कि तुरंत हटा लो, तो ये आदेश भी जो है तुरंत जो है कौन देता है? तंत्रिका कोशिकाएं देती हैं। तो सूचनाओं का आदान प्रदान जो है तंत्रिका कोशिकाओं यानी नर्व सेल के द्वारा दिया जाता है और ये शरीर की सबसे लंबी कोशिकाएं होती हैं। शरीर की सबसे लंबी कोशिका पूछा जाए कौन होती है, तो तंत्रिका कोशिका यानी कि नर्व सेल होती हैं। और ये कितनी लंबी तक होती हैं? तो नब्बे से लेकर के सौ सेंटीमीटर तक ये लंबी हो सकती हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन डी, सौ सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये हो गई सबसे लंबी कोशिका। क्वेश्चन आता है कि शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? तो शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है त्वचा। हमारी जो स्किन होती है ये शरीर का सबसे बड़ा अंग होती है। ठीक है, और सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा होता है? तो सबसे बड़ा आंतरिक अंग होता है लिवर। जो हमारा लिवर होता है ये आंतरिक अंगों में सबसे बड़ा होता है, लिवर या यकृत कहेंगे इसको। ठीक है, तो ये शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है और शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि भी यही होती है। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन होती है? लिवर या यकृत। अगला क्वेश्चन है, लिटमस विलयन किससे निष्कासित किया जाता है? तो लिटमस विलयन ये निष्कासित किया जाता है लाइकेन से। लाइकेन जो कि थैलोफाइटा समूह के जीव होते हैं, तो इनसे जो है लिटमस विलयन प्राप्त होता है। ठीक है, और इससे जो है क्या बनाया जाता है? तो लिटमस पेपर बनाया जाता है। लिटमस पेपर दो तरह के होते हैं, एक होते हैं नीला और एक होता है लाल। ठीक है, तो नीला जो है अम्ल की पहचान करता है। अम्ल क्या करता है? नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है और लाल जो है ये क्षार की पहचान के लिए होता है। क्षार क्या करता है? लाल लिटमस को नीला कर देता है। ठीक है, नीला जो है अम्ल की पहचान के लिए होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया, लाइकाइन से प्राप्त होता है लिटमस विलयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण सूर्योदय और सूर्यास्त में लगभग कितने तक की देरी हो सकती है? यहाँ पे देरी होना चाहिए, कितने तक की देरी हो सकती है, यानी कितने मिनट की देरी हो सकती है। तो जो सूरज होता है ये निकलने से दो मिनट पहले हमें दिखाई दे जाता है और जब ये डूबता है तो डूबने के दो मिनट बाद तक हमें दिखाई देने लगता है। ठीक है, यानी कि जो एक्चुअल में दिन होता है ये हमें चार मिनट हमेशा बड़ा महसूस होता है, क्योंकि सूरज निकलने से दो मिनट पहले हमें दिखाई देने लगता है और डूबने के दो मिनट बाद तक भी दिखाई देता रहता है। ये किस कारण से होता है? तो ये वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण होता है। ठीक है, तो यहाँ पे मिनट पूछा गया कितने मिनट तक, तो दो मिनट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक ऊर्ध्वपातक पदार्थ है? तो ऊर्ध्वपातक पदार्थ कौन होते हैं? जिनका ऊर्ध्वपातन हो जाता है। ऊर्ध्वपातन यानी कि सब्लिमेशन। तो ऊर्ध्वपातन क्या होता है? तो जब कोई ठोस बिना द्रव अवस्था में आए, सीधे गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, तो उसको कहते हैं ऊर्ध्वपातक। आमतौर पर जब किसी ठोस को अगर आप गर्म करेंगे तो वो पहले पिघलेगा, फिर जो है गैस के रूप में परिवर्तित होगा। लेकिन ऊर्ध्वपातक क्या होते हैं? वो सीधे गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं, यानी बिना पिघले जो है वो वाष्पित हो जाते हैं, तो उनको कहते हैं ऊर्ध्वपातक पदार्थ। तो इसमें कौन कौन है? तो कपूर जो है ये होता है ऊर्ध्वपातक, अमोनियम क्लोराइड भी होता है, नेफ्थलीन भी होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, सोडियम सल्फेट। ये जो है ऊर्ध्वपातक नहीं होता है। और इसके अलावा आयोडीन भी जो है आपका ऊर्ध्वपातक पदार्थ होता है, आयोडीन। और एक होती है शुष्क बर्फ, ड्राई आइस।
ड्राई आइस यानी शुष्क बर्फ जो कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होती है, तो वो भी जो है सब्लिमेबल होती है, ठीक है। तो ए ऑप्शन यहाँ राइट आंसर हो जाएगा, सोडियम सल्फेट। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी विद्युत प्रतिरोधकता सबसे कम है? तो प्रतिरोधकता यानी कि रजिस्टिविटी, तो ये क्या होती है? तो किसी पदार्थ का ऐसा गुण जो उसके अंदर से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का विरोध करती है, उसी को क्या कहते हैं? प्रतिरोधकता कहते हैं। तो जो विद्युत के अच्छे चालक होते हैं उनकी प्रतिरोधकता, उनका जो रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है, वो कम होता है। वो अपने अंदर से विद्युत धारा को आसानी से प्रवाहित होने देते हैं। और जो अच्छे चालक नहीं होते हैं यानी कुचालक जो होते हैं, वो अपने अंदर से विद्युत धारा को प्रवाहित आसानी से नहीं होने देते हैं और उनकी प्रतिरोधकता क्या होती है? ज़्यादा होती है, उनका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे जो विद्युत का अच्छा चालक होगा उसकी प्रतिरोधकता क्या होगी? सबसे कम होगी। तो कौन सबसे अच्छा चालक है? एल्युमिनियम है या नाइक्रोम है या सिल्वर है या निकिल? तो विद्युत का सबसे अच्छा चालक आपको पता होगा चांदी होता है। तो इसकी प्रतिरोधकता क्या होगी? सबसे कम होगी, इसका प्रतिरोध सबसे कम होगा। उसके बाद जो है कौन होता है? तो उसके बाद कॉपर होता है और उसके बाद एल्युमिनियम, ठीक है। तो सबसे कम प्रतिरोधकता होगी चांदी की, फिर जो है कॉपर की होगी, फिर एल्युमिनियम की। और सबसे अच्छा चालक कौन है? तो चांदी है, फिर जो है कॉपर है, फिर एल्युमिनियम। अगला क्वेश्चन है, गति का द्वितीय नियम दर्शाता है। तो गति के जो है तीन नियम है। पहला नियम है जो कि जड़त्व के बारे में बात करता है, यानी कि इनर्शिया के बारे में बात करता है। और ये नियम किसके द्वारा दिए गए थे? तो ये न्यूटन के द्वारा गति के नियम दिए गए थे। पहला नियम जड़त्व की बात करता है, दूसरा नियम बात करता है संवेग की यानी मोमेंटम की, और तीसरा नियम बात करता है क्रिया प्रतिक्रिया के नियम की, ठीक है, क्रिया प्रतिक्रिया। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर शुद्ध बल की दिशा में वस्तु पर लागू शुद्ध बल के अनुपातिक होती है, ठीक है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो दोस्त नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि अगला वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.